नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Daily news analysis 27 दिसंबर 2021। आज की इंपॉर्टेंट न्यूज़ कौन कौन सा है चेक करते हैं। सबसे पहले हेडलाइंस देखिए। हरियाणा में से एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट रिपोर्ट हो रहा है। Jesus Christ का स्टैचू डिस्ट्रॉय किया है, इस कॉन्टेक्स्ट में हम देखेंगे। फिर arm forces special power act repeal करने के लिए एक पैनल कॉन्स्टिट्यूट किया है by the ministry of home affairs, इस कॉन्टेक्स्ट में डिस्कस करेंगे। फिर India Food Aid एंड कुछ डिफेंस इक्विपमेंट्स प्रोवाइड किया है अफ्रीकन कंट्री मोजाम्बिक के लिए, वो देखेंगे। फिर दोस्तों आज के द हिंदू में तोड़ा कम्युनिटी का न्यू ईयर सेलिब्रेशंस के बारे में एक न्यूज़ आया हुआ है, इस कॉन्टेक्स्ट में हम डिस्कस करेंगे। फिर साउथ अफ्रीका का anti apartheid icon Desmond Tutu का देहांत हुआ है, इनके बारे में बेसिक डिटेल्स जानने की कोशिश करेंगे, अपार्थाइड के बारे में भी डिस्कस करेंगे। फिर final news, Vijay Hazare trophy, Vijay Hazare trophy जीता है हिमाचल प्रदेश, इस कॉन्टेक्स्ट में भी हम डिस्कस करेंगे। तो आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन, चैनल को अब तक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन के थ्रू। शुरुआत करते हैं दोस्तों, सबसे पहला news, statue of Christ desecrated in Ambala. देखिए हरियाणा का अंबाला शहर में से एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट रिपोर्ट हो रहा है। Jesus Christ का एक लाइफ साइज स्टैच्यू डिस्ट्रॉय किया है। ये स्टैच्यू बिलोंग करता था British era Holy Redeemer church में से। वैसे कुछ दिनों से हरियाणा का सिचुएशन थोड़ा ख़राब चल रहा है। दिसंबर twenty fourth evening, basically Christmas evening को भी कुछ राइट विंग ग्रुप्स ने क्रिसमस सेलिब्रेशंस डिस्टर्ब करने का कोशिश किया था। तो आप जाके कल सुबह इस तरह होली रिडीमर चर्च का life size statue of Jesus Christ भी डिस्ट्रॉय किया है। तो पुलिस ने फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट लॉन्च किया है on charges of trespass and defiling a place of worship. अब दोस्तों ये इंसिडेंट के पीछे कोई राइट विंग ग्रुप का इन्वॉल्वमेंट है कि नहीं, इनका कुछ स्पेशल एजेंडा है कि नहीं, ऐसा अब मालूम नहीं चला है। पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रहा है, इसके बाद पता चलेगा। पर न्यूज़ चैनल्स में और यूट्यूब चैनल्स में तो काफ़ी सारे अलग-अलग नरेशंस घूम रहा है, बस न्यूज़ को वायरल किया जा रहा है। अब जब तक इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट बाहर नहीं आता है उससे पहले कुछ कमेंट करना सही नहीं है। पर देखिए दोस्तों, जिन्होंने भी ये काम किया हो ठीक नहीं किया। कोई भी कम्युनिटी का रिलीजियस सेंटिमेंट्स को हर्ट करने का हक किसी के ऊपर नहीं है, ठीक है। तो उधर के प्रीस्ट ने बोला है the suspects were youngsters and seem to be acting at someone's behest. वैसे दोस्तों सीसीटीवी फुटेज से ये पता चला है एक बंदा स्टैचू तोड़ रहा था और एक बंदा उसका वीडियो बना रहा था। तो मतलब वो किसी को दिखाना चाह रहा था, किसी के कहने पे ये सारे एक्टिविटीज कर रहा था वो, ठीक है। तो इनका कहना ये भी है the agenda seems to be disturb the Christian community. आप देखिए इस तरह का नरेशन आता ही रहेगा। एक चीज़ तो तय है दोस्तों, इंडिया में अब इंटॉलरेंस थोड़ा बहुत बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। अब हम काम की बात करते हैं। History of the church. The Catholic Holy Redeemer Church of Ambala cantonment is built in Gothic style. अब ये गोथिक स्टाइल मतलब क्या होता है?
देखिए यूरोप में ट्वेल्थ सेंचुरी से लेके सिक्सटीन सेंचुरी तक एक आर्किटेक्चरल फॉर्म फॉलो होता था जिसे चर्चेस वगैरह बनवाते थे। इसे गोथिक स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर बोलता है। फॉर एग्जाम्पल ये चर्च का फोटो आप देखिए, ये होली क्राइस्ट रिडीमर चर्च तो नहीं है, दूसरे एक चर्च का फोटो मैंने बस आपको गोथिक स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर दिखाने के लिए डाला है, ठीक है। आपने इंग्लिश मूवीज में वगैरह देखा होगा, कई सारे चर्चेस इसी स्टाइल में कंस्ट्रक्ट किया है, इसी को गोथिक स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर बोलते हैं। तो वैसे कैथोलिक होली रिडीमर चर्च 1848 में कंस्ट्रक्ट हुआ था। At that time, its priest was Italy's Capuchin Father Winans. It was later rebuilt in the year 1908. तो 1908 में इसे रीबिल्ड किया गया था, बेसिकली रिनोवेट किया गया था। तो चर्च 3 स्टोरीड है, in which devotees were also present during the prayer on second floor. Second floor में प्रेयर्स वगैरह होता है। तो on its top floor are the 3 large bells whose echoes were heard several kilometers away. देखिए बेसिकली चर्च में सबसे ऊपर बेल्स होते हैं, बड़े-बड़े बेल्स होते हैं, जब चर्च में कुछ इंपॉर्टेंट फंक्शंस वगैरह होते हैं इसे बजाया जाता है, ठीक है। तो ये सब बताया हुआ है। आप देखिए दोस्तों, ये जो पर्टिकुलर इंसिडेंट हुआ था, बेसिकली एक टाइप का वैंडलाइजिंग हुआ था ना, डिस्ट्रक्शन हुआ है कुछ रिलीजियस प्रॉपर्टीज का। तो ये सारे आप दो पॉइंट से कनेक्ट कर सकते हो। एक तो हमारा फंडामेंटल राइट है आर्टिकल 25, वो क्या कहता है, freedom of conscience and free profession, practice and propagation of religion subject to public order, morality and health and to the other provisions of this part. अब देखिए आर्टिकल 25 relates to the freedom of religion या फिर freedom to practice and propagate the religion. देखिए जब तक आप कोई public order, morality and health को इंपैक्ट नहीं करते हो इन नेगेटिव वेज, तब तक आप अपने रिलीजन फॉलो कर सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो, प्रोपगेट कर सकते हो, प्रोफेस कर सकते हो। ये हमारा एक फंडामेंटल राइट है। तो अब ये जो हुआ है, this is basically a violation of fundamental right, ये आप समझ सकते हो, है कि नहीं। फिर देखिए ये जो ऑफेंडर्स है इनके अगेंस्ट सेक्शन 295 ऑफ the Indian penal code में एक्शन ले सकता है। देखिए सेक्शन 295 क्या कहता है, section 295 of the IPC makes destruction, damage और defilement of a place of worship और an object held sacred. Sacred objects का, रिलीजियस प्रॉपर्टीज का कोई अगर डिस्ट्रक्शन कर रहा है, डैमेज कर रहा है, डिफाइलमेंट कर रहा है, तो उनके अगेंस्ट एक्शन ले सकता है। अगर कोई, कोई रिलीजियन को या फिर कोई क्लास ऑफ पर्सन को इंसल्ट कर रहा है, तभी इनको अरेस्ट कर सकते हैं और इन्हें पनिश किया जा सकता है with imprisonment which may extend to 2 years और विथ फाइन और विथ बोथ। तो यह है सेक्शन 295 ऑफ द आईपीसी। तो ये पर्टिकुलर न्यूज में से आप आर्टिकल 25 और सेक्शन 295 ऑफ द आईपीसी के बारे में जान गया होगा, ठीक है। तो देखिए paper 4 general studies 3 linkages between development and spread of extremism में ये न्यूज आपको काम आएगा।
अगला न्यूज़ है panel to look into AFSPA withdrawal from Nagaland. देखिए, करीब दो हफ्ते पहले की बात है जब आर्म फोर्सेस का एक स्पेशल यूनिट ने एक बस के ऊपर फायर किया था, जिसकी वजह से 13 सिविलियंस का डेथ हुआ था at Oting in Nagaland Mon district. ये न्यूज़ हमने कवर किया था। वैसे दोस्तों, this was a failed ambush. Special unit का प्लान ये तो नहीं था इनको मारना, एक ऑपरेशन का प्लान था, पर उस टाइम पर ये बस उतर आया था जिसमें ये सिविलियंस बैठे थे और ये सिविलियंस इनके साथ कोऑपरेट नहीं किया करके स्पेशल यूनिट की तरफ से क्लैरिफिकेशन आया है। पर देखिए दोस्तों, जो भी है इसके ऊपर इंक्वायरी चल रहा है, इंक्वायरी रिपोर्ट आने के बाद ही हमें पता चलेगा एक्चुअली क्या हुआ था। इससे पहले इसके बारे में कमेंट करना सही नहीं है, पर जो भी हुआ काफ़ी अनफॉर्चुनेट हुआ, होना नहीं चाहिए था। आप देखिए, ये इंसिडेंट होने के बाद नागालैंड के अंदर काफ़ी प्रोटेस्ट चल रहा था। किसके लिए? Arm forces special powers act, जिसे आप AFSPA बोल सकते हो, इसके अंदर नागालैंड के कई सारे एरियाज को डिस्टर्ब एरियाज करके नोटिफाई करके रखा हुआ है। अब डिस्टर्ब एरियाज में आर्म फोर्सेस के पास बहुत सारे पावर्स है, तो नागालैंड में जितने डिस्टर्ब्ड एरियाज है उन्हें विड्रॉ करना है करके प्रोटेस्टर्स का डिमांड है। तो देखिए, ये डिमांड के बाद मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने एक कमिटी फॉर्म किया है। कमिटी किसके लिए? कमिटी ये देखेगा कि नागालैंड का सिचुएशन क्या है। वैसे committee will be headed by additional secretary north east in the ministry of home affairs, and इस कमिटी में नागालैंड का चीफ सेक्रेटरी भी रहेंगे, director general of police of Nagaland भी रहेंगे, and inspector general of Assam rifles north भी रहेंगे, and a representative of central reserve police force भी रहेंगे। तो 45 डेज के अंदर कमेटी अपना रिपोर्ट सबमिट करेगा और इनकी रिकमेंडेशंस के हिसाब से सेंटर ये डिसाइड करेगा कि नागालैंड के अंदर जितने डिस्टर्ब्ड एरिया है उन्हें विड्रॉ करना है कि नहीं। अब दोस्तों, what does the AFSPA mean, इधर मैं आपको ब्रीफली बताऊंगा, एक अलग वीडियो के थ्रू इन डिटेल हम डिस्कस करेंगे AFSPA के बारे में, क्योंकि ये एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में वेरी मच इंपॉर्टेंट है, काफ़ी न्यूज़ में आया है। वैसे सिंपल भाषा में AFSPA gives arm forces the power to maintain public order. देखिए, लॉ एंड ऑर्डर किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का शेड्यूल 7 के अंदर जो union list, state list and concurrent list आते हैं, इनमें स्टेट लिस्ट में आता है लॉ एंड ऑर्डर। पर AFSPA के अंडर जितने एरियाज को डिस्टर्ब्ड एरिया करके नोटिफाई किया हुआ है, इधर आर्म फोर्सेस को पावर दिया हुआ है to maintain public order. Arm forces को अगर सस्पिशन हुआ तो वो किसी को भी अरेस्ट कर सकता है विथआउट ए वारंट, कोई भी घर में घुस, घुस सकता है, सर्च कर सकता है without a warrant, and they can ban the possession of fire arms also. आप देखिए दोस्तों, आप खुद सोचिए, जब इस तरीके का पावर्स कोई आर्म फोर्सेस को देते हैं तो उधर के सिविलियंस को ये अच्छा लगेगा? ऑब्वियसली अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए ये सारे प्रोटेस्ट हो रहे हैं, ऊपर से इतने सारे सिविलियंस का डेथ भी हुआ। आप देखिए, AFSPA के अंडर डिस्टर्ब्ड एरिया करके एक टर्म होता है। इसका मतलब क्या होता है? An area can be disturbed due to differences or disputes between members of different religious, racial, language or regional groups or caste or communities. Jin areas में इस तरह की रिलीजियस प्रॉब्लम्स, रीजनल ग्रुप्स और कैस्टर्स और कम्युनिटीज के बीच में प्रॉब्लम, ये सारे होते हैं ना, इन एरियाज को बेसिकली डिस्टर्ब्ड एरिया नोटिफाई करते हैं AFSPA के अंडर। तो वैसे नॉर्थ ईस्ट में अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड एंड त्रिपुरा में डिस्टर्ब एरियाज नोटिफाई किया हुआ है, right. The central government or the governor of the state or an administrator of the union territory can declare the whole or part of the state or union territory as a disturbed area. ठीक है, तो ये डिस्टर्ब्ड एरिया नोटिफाई करने का अधिकार किन किन के पास है? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है, गवर्नर ऑफ द स्टेट के पास है एंड यूनियन टेरिटरी का लेफ्टिनेंट गवर्नर या एडमिनिस्ट्रेटर्स का पास है। ठीक है, तो इसके बारे में अलग वीडियो में बनाऊंगा, आपको डिटेल समझाऊंगा। Paper 3 general studies 2 government policies and interventions में ये न्यूज़ आपको काम आएगा। अगला न्यूज़ है Todas lend spiritual touch to celebrations. देखिए फोटो आज का द हिंदू न्यूज़पेपर में छपा था। नीचे लिखा है people from Toda community participating in a ritual to welcome the new year at Ooty in Nilgiris district of Tamil Nadu on Sunday. देखिए इसमें से सीखने को बहुत कुछ है। सबसे पहली बात, तमिलनाडु का नीलगिरीज डिस्ट्रिक्ट में एक इंपॉर्टेंट ट्राइबल कम्युनिटी है जिनका नाम है तोडास। अब तोडास का एक एनुअल फेस्टिवल होता है to welcome the new year. इस फेस्टिवल में इस तरीके का एक सेरेमनी होता है जहां लोग बड़े-बड़े पत्थर लिफ्ट करते हैं। अब हम तोडा ट्राइब्स के बारे में जान लेते हैं। Toda people basically Dravidian ethnic group है who live in Nilgiri mountains of the Indian state of Tamil Nadu. देखिए नीलगिरी माउंटेन्स या नीलगिरी हिल्स रिसेंटली काफ़ी न्यूज़ में आया था। एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ था जहां हमारा इंडियन एयरफोर्स का एक चॉपर क्रैश हुआ था, जिसमें हमारे chief of defence staff general Bipin Singh Rawat ji भी थे और भी 12 लोग थे। अब देखिए एटीन सेंचुरी एंड ब्रिटिश कॉलोनाइजेशन से पहले तोडा अदर एथनिक कम्युनिटीज के साथ रहते थे, जैसे कोटा, बडगा, कुरुम्बा एक्सेट्रा। आप देखिए तमिलनाडु का इंपॉर्टेंट ट्राइब्स का नाम भी जैसे आप पता कर सकते हो, तोड़ा हो गया, कोटा हो गया, बडगा हो गया, कुरुम्बा हो गया, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अब ये तोड़ा पीपल जहां रहते हैं ना, बेसिकली इनके सेटलमेंट्स का नाम है Mund, consisting of 3 to 7 small thatched houses constructed in the shape of half barrels. आप देखिए नीलगिरी माउंटेन्स का ये जो स्लोपी एरिया है, इधर छोटे-छोटे घर ये लोग बनाते हैं हाफ बैरल शेप का। तो ये 3 से 7 घर का जो सेटलमेंट है, इस सेटलमेंट को ये लोग मुंड बोलते हैं। ठीक है, अब देखिए इनकी इकोनॉमी पास्चरल है, based on the buffalo whose dairy products they traded with the neighbouring peoples of Nilgiri hills. तो बेसिकली ये बफलोस को पालते हैं, बफलो का दूध बेचते हैं नेबरिंग एरियाज में, और बफलो को इनके रिलीजन में सेक्रेड माना जाता है। ठीक है, तो ये सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है तोड़ा ट्राइब्स के बारे में।
आप देखिए दोस्तों, इनका ये जो एनुअल फेस्टिवल है, इस फेस्टिवल का नाम है मोदवेद। ध्यान दीजिएगा, नोट्स में इनकॉर्पोरेट कीजिएगा। मोदवेद आप किस ट्राइब से रिलेट कर सकते हो? तोडा ट्राइब से। तो ये मोदवेद फेस्टिवल कहाँ होता है? ये होता है मुत्तनाड मुंड में। अब ये मुंड मतलब क्या है मैंने आपको बता दिया, इनका जो सेटलमेंट्स है इन्हें मुंड बोलते हैं। तो इस तरीके का कई सारे सेटलमेंट्स होंगे, उसमें से एक सेटलमेंट है मुत्तनाड। तो ये मुत्तनाड मुंड में है, होता है मोदवेद ट्राइबल फेस्टिवल। क्लियर? अब देखिए एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं आपको बताने वाला हूं। तमिलनाडु में टोटल छह पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स है। अब ये पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप का मतलब क्या होता है? देखिए इंडिया में कई सारे ट्राइबल ग्रुप्स हैं, पर देखिए गवर्नमेंट इन ट्राइबल ग्रुप्स के एम्पावरमेंट के लिए बहुत कुछ करता है, पर होता क्या है, कुछ एकदम बैकवर्ड ट्राइबल ग्रुप्स हैं जिनका डेवलपमेंट ठीक से नहीं हो पाता है। इसलिए गवर्नमेंट ने क्या किया, ट्राइबल ग्रुप्स के अंदर कुछ ट्राइब्स को पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप करके क्लासीफाई किया हुआ है। तो तमिलनाडु के अंदर ऐसे छह पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप हैं। कौन कौन सा? काटू नायकन्स, कोटास, कुरुम्बास, इरुलास, पानियंस एंड तोडास। तो मेरा कहने का मतलब है Todas is a particularly vulnerable tribal group in Tamil Nadu. आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए इंडिया में टोटल कितने पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप है। दूसरा क्वेश्चन, इंडिया में किस स्टेट में सबसे ज्यादा पीवीटीजीज है? तीसरा क्वेश्चन, कौन सा कमीशन के रिकमेंडेशन से particularly vulnerable tribal group form हुआ था? ये तीन क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। वैसे ये सब हमने कई बार डिस्कस किया है, ठीक है। तो paper two general studies one Indian heritage and culture में ये पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगा। अगला न्यूज है India gives food aid defence equipment to Mozambique. सबसे पहले आप मोजाम्बिक का मैप देख लीजिए। एक ईस्ट अफ्रीकन कंट्री है जो अपना ईस्टर्न बॉर्डर्स पूरा इंडियन ओशन के साथ शेयर करते हैं। कौन कौन से साउथ अफ्रीकन कंट्रीज के साथ ये अपना बॉर्डर शेयर करते हैं? Tanzania, Malawi, Zambia, Zimbabwe and South Africa, right. आप देखिए एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ये भी है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न मोजाम्बिक से पास होता है, ठीक है। ये सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, आप अपने नोट्स में लिख दीजिएगा। आप देखिए India gives food aid defence equipment to Mozambique. India handed over two fast intercepted craft and other self defence equipment to Mozambique. तो मोजाम्बिक के लिए एक तो इंडिया ने फूड एड दे दिया और कुछ डिफेंस इक्विपमेंट्स भी सप्लाई किया है। तो Indian naval ship Kesari entered port of Maputo in Mozambique to deliver 500 tons of food aid as well as the defense equipment. देखिए इंडियन गवर्नमेंट इस तरह की अंडर डेवलप कंट्रीज को या फिर लीस्ट डेवलप नेशंस को इस तरह हेल्प हम करते हैं, क्योंकि मिशन सागर के अंदर हमारी पॉलिसीज ये कहता है, ठीक है, to assist friendly foreign countries in the region. अब मिशन सागर के बारे में मैं आपको ब्रीफली बता देता हूं। सागर का फुल फॉर्म है security and growth for all in the region. ये 2015 में लॉन्च किया गया था।
It is the India strategic vision for the Indian Ocean region. आप देखिए इंडियन ओशन रीजन क्या है आपको पता है। अब ये सागर के थ्रू इंडिया क्या चाहता है, एक तो हमारे जितने मैरीटाइम नेबर्स हैं इनके साथ इकोनॉमिक एंड सिक्योरिटी कोऑपरेशन एकदम बढ़ाना, एंड सारे कंट्रीज को अपने मैरीटाइम सिक्योरिटी कैपेबिलिटीज बिल्डअप करने के लिए असिस्ट करना, and further India seeks to safeguard its national interest and ensure Indian Ocean region to become inclusive, collaborative and respect international law. तो कहने का मतलब यह है इंडियन ओशन किसी का घर का नहीं है, सबका है। जितने मैरीटाइम बॉर्डरिंग कंट्रीज है इंडियन ओशन का, सबका इक्वल हक है इंडियन ओशन के ऊपर, एंड सबको इंटरनेशनल लॉज को रेस्पेक्ट करना है। For example South China Sea के ऊपर चाइना जिस तरह क्लेम कर रहा है, इस तरह किसी को क्लेम नहीं करना है। अपना अपना सबको दिया हुआ है, अपना अपना टेरिटरी सबको संभालना है, कोई अपना एक डोमिनेंस नहीं दिखाना चाहिए। आप देखिए इसका रेलेवेंस आजकल क्यों है, क्योंकि इंडियन ओशन रीजन में काफ़ी वेस्टर्न डेवलप कंट्रीज इंटरेस्टेड है, तो वो अपने अपने एग्रीमेंट साइन कर रहे हैं कई सारे कंट्री से, अपने अपने नए नए मिशंस लेके आ रहे हैं, कोalitions लेके आ रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए इंडिया इस तरह की मिशंस को और स्ट्रेंथन करना चाहता है। और इंडियन ओशन में जितने भी कंट्रीज है ना, बेसिकली इंडियन ओशन से जो बॉर्डर शेयर करने वाले कंट्रीज, उनको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया असिस्ट करते हैं, इनके साथ जो इकोनॉमिक एंड सिक्योरिटी रिलेशन है वो मेंटेन करते हैं, ठीक। आप देखिए तो हमारा I N S Kesari port of Maputo में पहुंचा है और ये 500 tons of food aid and defence equipments deliver किया है। आप देखिए दोस्तों, इनको ये डिफेंस इक्विपमेंट्स डिलीवर करने का जरूरत क्या था। वैसे Mozambique is hit by terrorism in its north. Mozambique area में टेररिज्म बहुत हिट करते हैं। उधर एक इनफेमस टेररिस्ट ग्रुप है, एक नोटोरियस ग्रुप है जिसका नाम है डेश। अब इसकी प्रोनाउंसिएशन गलत हो सकता है, सॉरी फॉर that. अब ये डेश जो है टेररिस्ट ग्रुप इस्लामिक स्टेट है basically. Its affiliates have rapidly spread in Central Africa. तो सेंट्रल अफ्रीका में इनके प्रेजेंस धीरे धीरे बढ़ रहा है। फॉर एग्जाम्पल लास्ट ईयर अगस्त में fighters of Al Al Sunnah wa Al Jama affiliated to Daesh, basically ये जो टेररिस्ट ग्रुप है ये डेश के साथ अफिलिएट होके strategic port of Mocimboa da Praia को कैप्चर किया था in the northern most province of Cabo Delgado of Mozambique near the Tanzanian border. तो देखिए दोस्तों, बेसिकली आप यही समझ लीजिए, ये जो टेररिस्ट ग्रुप इस्लामिक स्टेट है डेश, ये दूसरे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस के साथ अफिलिएट करके काफ़ी सारे टेररिस्ट अटैक्स प्लान कर रहे हैं, काफ़ी सारे एरियाज को कैप्चर करने में लगे हैं। इसलिए इन सारे ग्रुप्स के अगेंस्ट फाइट करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या कर रहा है, इनको कुछ डिफेंस इक्विपमेंट्स प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है। तो इंडिया ने क्या प्रोवाइड किया, फास्ट इंटरसेप्टर क्राफ्ट प्रोवाइड किया। ये बेसिकली एक टाइप का वेसल, एक बोट है जो बहुत फास्टली चलता है। तो देखिए हमारा आईएनएस केसरी के बारे में भी डिस्कस करते हैं। आईएनएस केसरी एक लैंडिंग शिप टैंक है। लैंडिंग शिप टैंक का मतलब क्या हो गया, देखिए कुछ शिप्स ऐसे होते हैं वो बीच में डायरेक्टली लैंड कर सकता है। नॉर्मली क्या होता है, शिप्स जेट्टी में या फिर पोर्ट में, पोर्ट में पार्क होता है ना, बेसिकली पोर्ट में जाके इन्हें पार्क किया जाता है। पर देखिए आईएनएस केसरी जैसा शिप्स जो है सी था जो बीच है उसमें इस तरह पार्क हो सकता है।
ये देखिए, ये है लैंडिंग शिप टैंक। ये इसी तरह बीच में डायरेक्टली लैंड हो सकता है। लैंड होने के बाद इस तरह आगे वाला पोर्शन खुल जाएगा, फिर एक प्लेटफॉर्म बिछाया जाएगा। इस प्लेटफॉर्म के थ्रू जितनी भी डिफेंस इक्विपमेंट्स है लाइक टैंक्स, फिर जितने ट्रूप्स है वो सब बाहर आ सकते हैं। ठीक है, तो हमारा आईएनएस केसरी इस तरीके का एक लैंडिंग शिप टैंक है। तो आईएनएस केसरी इससे पहले भी काफ़ी सारे सिमिलर मिशन अंडरटेक किया है। फॉर एग्जाम्पल मई जून 2020 में humanitarian and medical assistance provide किए थे मालदीव्स में, मॉरिशस में, सीशल्स में, मडगास्कर में, कोमोरोस में। ये सारे इंडियन ओशन बॉर्डरिंग कंट्रीज है, आप ध्यान दीजिएगा। एंड हमने कई सारे मल्टीपल लोकेशंस में मेडिकल असिस्टेंस भी प्रोवाइड किया है। एंड मई 2020 से ships have been deployed to 15 friendly countries under the Sagar mission. तो सागर मिशन के अंडर हमने करीब 15 फ्रेंडली कंट्रीज को इस तरीके का हेल्प किया है। ऊपर से दोस्तों ये जो मोजाम्बिक है, एक तो मैंने बोला कि टेररिज्म हिट है, ऊपर से कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक में भी ये काफ़ी सारे, काफ़ी ज़्यादा अफेक्टेड था, तो इसलिए गवर्नमेंट इस तरीके का हेल्प किया है। तो अब समझ गया ना, paper 3 general studies 2 India and neighbourhood relations में ये न्यूज़ आपको काम आएगा। अगला न्यूज़ है anti apartheid icon Desmond Tutu dies at 90। South Africa का anti apartheid icon archbishop Desmond Tutu का देहांत हुआ है, 90 साल के थे। He was a Nobel peace prize winner also. देखिए अपार्थाइड सिस्टम मतलब क्या है? It was the name of system of racial discrimination. देखिए साउथ अफ्रीका में जो व्हाइट यूरोपियंस कॉलोनाइजर्स थे उन्होंने एक रेशियल डिस्क्रिमिनेशन सिस्टम इंपोज किया था साउथ अफ्रीका में। इस सिस्टम का नाम था अपार्थाइड। ये अपार्थाइड सिस्टम के अंदर कई सारे गंदे गंदे पॉलिसीज थे। फॉर एग्जाम्पल नॉन वाइट्स को वो वोटिंग राइट्स नहीं देते थे। बेसिकली लोगों को डिवाइड किया हुआ था स्किन कलर के हिसाब से। ठीक है, व्हाइट रूलर्स हमेशा नॉन वाइट्स को इंफीरियर्स मानते थे। एंड देखिए इनको बेसिकली ब्लैक पीपल को व्हाइट पीपल के एरियाज में जाना मना था, मतलब व्हाइट लोग जहां रहते हैं उधर वो जा नहीं सकते, अगर जाना है तो इन्हें परमिट चाहिए था। ट्रेन्स में, बसेस में, टैक्सीज में, होटल्स में, हॉस्पिटल्स में, schools, colleges, library, cinema halls, theatres etcetera etcetera, इधर सेपरेट सेपरेट एरिया था वाइट्स एंड ब्लैक्स के लिए। मतलब जहां वाइट्स जाते थे उधर ब्लैक्स को जाना नहीं था। एंड चर्चेस में भी जहां वाइट्स वर्शिप करते थे ना उधर ब्लैक्स को जाना नहीं था। तो ये सारे अपार्थाइड सिस्टम का पार्ट था। ऊपर से there was ban on formation of association and protest. ये जो ब्लैक्स है ना वो कोई एसोसिएशन या कोई प्रोटेस्ट भी नहीं कर सकते थे ये जो एक्सट्रीम डिस्क्रिमिनेटरी ट्रीटमेंट के खिलाफ। तो इस तरीके का एक बहुत ही गंदा सिस्टम था अपार्थाइड। अब ये अपार्थाइड सिस्टम के अगेंस्ट काफी सोशल रिफॉर्मर्स ने फाइट किया था, जैसे Nelson Mandela, the first black president of South Africa, ठीक है, उनको वो भी एक एंटी अपार्थाइड आइकन थे। तो इसी तरह आर्च बिशप डेस्मंड टूटू भी एक एंटी अपार्थाइड आइकन थे जिनका अभी देहांत हुआ है। ठीक है, 1984 में ही won the Nobel peace prize for combating white minority rule in his country. वैसे दोस्तों साउथ अफ्रीका में व्हाइट माइनॉरिटी रूल था काफी सालों तक, वैसे मेजोरिटी ब्लैक्स थे फिर भी व्हाइट का रूल था उधर। ये खत्म हुआ था 1990s में जब नेल्सन मंडेला साउथ अफ्रीका का प्रेसिडेंट बना था। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, नेल्सन मंडेला को प्यार से साउथ अफ्रीकन लोग क्या बुलाते थे, क्या करके बुलाते थे या पुकारते थे? देखिए, Famously outspoken even after the fall of the racist apartheid regime in the 1990s, Tutu never shied away from confronting South Africa's shortcomings. देखिए, ये अपार्थाइड सिस्टम खत्म होने के बाद भी आर्च बिशप डेस्मंड टूटू हमेशा गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज किया है। बेसिकली अगर गवर्नमेंट की तरफ से कोई शॉर्टकमिंग्स हो रहा है, इनजस्टिस हो रहा है, इनको हमेशा इन्होंने क्रिटिसाइज किया है। तो it was Tutu who coined the term rainbow nation to describe South Africa. देखिए, Nelson Mandela first black president 1994 में बनने के बाद आर्च बिशप डेस्मंड टूटू ने रेनबो नेशन करके एक टर्म कॉइन किया था। रेनबो मतलब जहां सारे कलर के लोग, सारे एथनिसिटी के लोग प्यार से कोऑपरेशन के साथ रह सके। ठीक है, तो ये था news. Paper three general studies two international news में, इंटरनेशनल रिलेशंस में ये न्यूज़ आपको काम आएगा। आज का final news, Himachal wins Vijay Hazare trophy. देखिए, विजय हजारे ट्रॉफी का फाइनल मैच था कल, हिमाचल प्रदेश वर्सेस तमिलनाडु। इसमें हिमाचल प्रदेश क्रिकेट टीम ने तमिलनाडु क्रिकेट टीम को हराया है और हिमाचल प्रदेश को पहली बार विजय हजारे ट्रॉफी मिला है। अब हम विजय हजारे ट्रॉफी के बारे में बेसिक डिटेल्स जानेंगे। विजय हजारे ट्रॉफी को रणजी वनडे ट्रॉफी भी कहता है। क्यों कहता है? देखिए, इंडियन डोमेस्टिक क्रिकेट में one of the important tournament है रणजी वनडे ट्रॉफी। पर रणजी वनडे ट्रॉफी में टेस्ट मैचेस खेले जाते हैं। अब जिनको क्रिकेट में इतना इंटरेस्ट नहीं है, क्रिकेट के बारे में ए बी सी डी नहीं जानते हैं, इनके लिए मैं बता रहा हूँ। क्रिकेट में मेनली दो तरीके का मैचेस खेले जाते हैं। एक होता है टेस्ट मैचेस, दूसरा होता है लिमिटेड ओवर मैचेस। अब टेस्ट मैचेस का ड्यूरेशन मैक्सिमम पाँच दिन तक हो सकता है। लिमिटेड ओवर्स एक ही दिन में खत्म करना पड़ता है। मेरा कहने का मतलब है, अगर एक दिन में रिजल्ट नहीं आ पाया किसी भी वजह से, तो या तो वो मैच को अबैंडन करते हैं या फिर उसे ड्रॉ माना जाता है, राइट। तो test cricket and limited overs cricket का बेसिक रूल्स एंड रेगुलेशंस क्या है, इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स कौन-कौन सा है, ये सारी इंफॉर्मेशन अगर आपको पता नहीं है तो आप अपने दोस्तों से पूछ लीजिए और पता कीजिए। देखिए, मेल स्टूडेंट्स के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इंडिया में अबव 90% मेल स्टूडेंट्स को क्रिकेट के बारे में या फिर इंपॉर्टेंट क्रिकेट टूर्नामेंट्स के बारे में सब कुछ पता होगा। फीमेल स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि मैक्सिमम फीमेल स्टूडेंट्स ये स्पोर्ट्स न्यूज़ के ऊपर इतना इंटरेस्ट नहीं रखता है। पर मैं आपके लिए यही बताऊंगा दोस्तों, थोड़ा बहुत इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स, चाहे वो क्रिकेट हो, फुटबॉल हो, कोई भी स्पोर्ट्स हो, इसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए, क्योंकि आजकल यूपीएससी भी स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछते हैं। लास्ट प्रीलिम्स में सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन था स्पोर्ट्स से रिलेटेड, तो आपको मेजर इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स के बारे में बेसिक आइडिया तो होना चाहिए। ठीक है, तो अब हम वापस टॉपिक पर आते हैं। देखिए, विजय हजारे ट्रॉफी को रणजी वनडे ट्रॉफी भी कहता है। क्यों कहता है? क्योंकि रणजी ट्रॉफी टेस्ट मैचेस होता है और विजय हजारे में वनडे मैचेस होता है, बेसिकली लिमिटेड ओवर्स मैचेस होता है, राइट। तो ये स्टार्ट हुआ था 2002-3 में। एंड विजय हजारे ट्रॉफी में कौन-कौन से टीम्स कॉम्पीट करते हैं? रणजी ट्रॉफी में कितने, जितने स्टेट टीम्स है ना दोस्तों, वही विजय हजारे ट्रॉफी में कॉम्पीट करते हैं। इतना क्लियर है? अब देखिए, it is named after legendary Indian cricketer Vijay Hazare. आप देखिए, Tamil Nadu is the most successful team having won the trophy 5 times. Tamil Nadu को 5 बार मिला है विजय हजारे ट्रॉफी 2002-3 से, और हिमाचल प्रदेश को अब जो मिला है ये उनको पहली बार मिला है। They won their first title beating Tamil Nadu in the finals. अब दोस्तों इंडियन डोमेस्टिक क्रिकेट में वीजेडी करके एक मेथड का इस्तेमाल होता है। ये क्या होता है मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि ये काफी न्यूज में आया था विजय हजारे ट्रॉफी में। विजय हजारे ट्रॉफी का फाइनल तमिलनाडु और हिमाचल प्रदेश के बीच में जब हुआ तब वीजेडी मेथड का इस्तेमाल किया था। क्या होता है ये? देखिए, ये केवल इंडियन डोमेस्टिक क्रिकेट में यूज होता है। This is a substitute for DLS method. अब डीएलएस मेथड क्या होता है? DLS is basically Duckworth Lewis method. आप में से कई लोगों को डीएलएस मेथड के बारे में पता होगा, जिनको पता नहीं है उनके लिए मैं बता रहा हूं। सिंपल भाषा में दोस्तों, क्रिकेट मैचेस के बीच में जब बारिश होता है, जब टाइम वेस्ट होता है, उस टाइम को कॉम्पनसेट करने के लिए टीम्स को अपना टारगेट रिवेस करके दे देते हैं। इनको डीएलएस मेथड बोलते हैं। एक एग्जाम्पल के साथ मैं आपको समझा देता हूं। मान लीजिए इंडिया और इंग्लैंड के बीच में मैच चल रहा हो, पहले 50 ओवर में इंडिया ने बैटिंग करके मान लो 300 रन बना दिए, और इंग्लैंड को अब जीतने के लिए 50 ओवर में कितना रन चाहिए? 301 चाहिए। अब मान लीजिए 10 ओवर बैटिंग करने के बाद आ गया बारिश, 2 घंटे तक बारिश रहा। अब 2 घंटे का गेम हो नहीं पाया ना। आप देखिए अब बचा हुआ 40 ओवर फेंकने के लिए टाइम नहीं रहेगा। आप इसको कॉम्पनसेट करने के लिए टारगेट को रिवेस करके दे देगा। मतलब इंग्लैंड को बोलेगा कि आपको अभी 301 नहीं बनाना है, आपको केवल 200 रन बनाना है, पर आपको हम 40 ओवर भी नहीं देंगे, आपको हम देंगे करीब 25 ओवर। इसी तरह जब टारगेट्स को रिवेस करके देते हैं ना, इसी को डीएलएस मेथड बोलते हैं। अब डीएलएस मेथड में ये जो 25 ओवर 200 रन इस तरीके का कंक्लूजन में आने के लिए कई सारे फॉर्मूलाज का इस्तेमाल होता है, ठीक है। कभी-कभी ये सही निकलता है, कभी-कभी इसकी वजह से टीम्स को, टीम्स को नुकसान भी होता है। आप देखिए ये जो DLS method Indian domestic cricket में यूज नहीं करते हैं। इंडियन डोमेस्टिक क्रिकेट में डीएलएस मेथड जैसा एक वीजेडी मेथड हम यूज करते हैं। ये वीजेडी नाम कहां से आया? देखिए ये इंट्रोड्यूस किया था V Jayadevan, a civil engineer from Kerala ने। वी जयदेवन, वी जे, इन्हीं के नाम से ये मेथड जाना जाता है, ठीक है। तो 2010 में एग्जिस्टेंस में आया था and BCCI decided to use it in domestic matches, only domestic matches में इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो VJD method was previously used in erstwhile Indian Cricket League and Tamil Nadu Premier League etcetera etcetera. And IPL का फोर्थ एंड फिफ्थ सीजन में भी यूज करने का प्लान बनाया था, पर इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने वीजेडी मेथड को रिजेक्ट किया 2012 में, इसलिए ये यूज नहीं करते, केवल इंडियन डोमेस्टिक क्रिकेट मैचेस में ये यूज हो।
अब दोस्तों वीजेडी मेथड और डीएलएस मेथड में थोड़ा बहुत डिफरेंसेस है। अब इतना डीप जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, बेसिक आइडिया तो मैंने आपको दे दिया, उतना ही जानिए, ज़्यादा जाने से आपको कंफ्यूजन हो जाएगा, ठीक है। तो general studies paper one sports में ये न्यूज़ आपको काम आएगा। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको सारे न्यूज़ अच्छी तरह समझ में आया होगा। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता कि आपको अच्छी तरह समझ में आया या नहीं। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.